नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको dahi ka pryog जो गेहूं की फसल में किया गया है और सामान्य रूप से जो NPK और urea का छिड़काव या बुआई की गई है, उन दोनों का कंपेयर वीडियो दिखाने जा रहे हैं। यहाँ पर आपको हम dahi ka pryog जिस खेत में किया गया है उसको भी बताएंगे और जिसमें दही का प्रयोग नहीं किया गया है, सामान्य रूप से NPK या urea का छिड़काव किया गया है, उसको भी आपको हम इस वीडियो में दिखाने वाले हैं, जिससे आपको पता चल जाएगा कि हमको dahi ka pryog करने से अधिक लाभ है या NPK जो होती है उसका प्रयोग करने से अधिक लाभ है। तो दोनों की जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। आप शुरू से अंत तक देखना, जिससे आपको पूरा क्लियर हो जाएगा कि हम dahi ka pryog अपने गेहूं की फसल में करें या NPK का प्रयोग करें और कौन सा उचित रहेगा। तो चलिए दोस्तों चलते हैं। तो दोस्तों मैं हूं सतीश कुमार, आप देख रहे हैं एस टी आर खेती। दोस्तों आज हम आपको यहां पर, जैसा कि हमने बताया है कि यहां पर आपको दिखाने जा रहे हैं कि एक तरफ रासायनिक तरीके का प्रयोग जिस खेत में किया गया है और दूसरी तरफ जो जैविक तरीके का प्रयोग किया गया है उसमें क्या अंतर है, इन बातों को भी बताएंगे और क्या-क्या प्रयोग किया गया है ये सब जानकारी आपको यहाँ पर हम देंगे। तो आप देख रहे होंगे कि एक तरफ रासायनिक तरीके से जो प्रयोग किया गया है, NPK का प्रयोग छिड़काव के रूप में, dap का और urea का प्रयोग बुआई के समय या बाद में किया गया है, तो उसमें और दूसरी तरफ आप जैविक तरीके से जो खेती है उसमें अंतर देख रहे होंगे। दोनों की बुआई लगभग सेम समय पर की गई, यानी रासायनिक तरीके का जिसमें प्रयोग किया गया है वो चार पाँच दिन पहले गेहूं की बुआई कर दी गई थी और जिसमें पूर्ण जैविक तरीका अपनाया गया है वो चार पाँच दिन के बाद बुआई की गई थी। अब रासायनिक तरीके से जिसमें प्रयोग किया गया है उर्वरकों का और कीटनाशकों का, उसमें आप देख रहे होंगे कि पौधे हरे होने के बावजूद भी वो अभी कमज़ोर हमको दिखाई पड़ रहे हैं, जबकि सेम समय पर बोई गई हैं, एक ही वैरायटी बोई गई है और उसमें जो है पौधे हरे हैं लेकिन अभी बालियां उसमें नहीं निकली हैं। एक दो जगह पर कहीं-कहीं हमको बालियां देखने को मिल जाती हैं और बालियों के निकलने में काफ़ी अंतर हमको दिखाई पड़ता है, यानी कुछ बालियां निकलने की अवस्था में अभी पौधे हैं और कुछ में बालियां निकल रही हैं और कुछ में अभी निकलना बाकी है। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं उसमें काफ़ी आगे पीछे अभी बालियों का स्तर चल रहा है। और जैविक तरीके से जो आप खेत देख रहे हैं उसमें आपको सीधे स्पष्ट दिखाई पड़ रहा होगा कि बालियां निकल चुकी हैं और सभी बालियां सामान्य रूप से समान निकली हैं। बालियों की लंबाई अधिक है क्योंकि अभी उसमें एक दो बालियां निकली हैं, यदि उसकी अपेक्षा देखा जाए तो काफ़ी लंबाई में भी अंतर है। और पौधे हरे की बात की जाए तो पौधा हरा रासायनिक तरीके में थोड़ा है और थोड़ा उसमें जैविक तरीके वाले में हरियाली कम दिखाई पड़ रही होगी, लेकिन बालियां निकल चुकी हैं तो इसलिए उसके कारण भी हरियाली कम है। लेकिन वैसे यदि हरे की बात की जाए तो जैविक तरीके में हरियाली उससे अधिक थी।
अब दोनों में प्रयोग क्या किया किया गया और क्या अंतर है तो वो भी बता। बुआई के समय जो जैविक खेती का तरीका देख रहे हैं उसमें जो है jivaamrit का प्रयोग किया गया, जो बुआई के समय किया गया और प्रत्येक सिंचाई पर भी उसका प्रयोग किया गया है। तरीके में बुआई के समय dap और urea और जिंक और सल्फर का प्रयोग किया गया, यानी उसमें भी कोई ऐसे उपाय नहीं है जो नहीं किए गए हों। और दोनों में काफ़ी फिर भी हमको अंतर देखने को मिल रहा है। और जबकि जैविक तरीके में कंपोस्ट खाद का पूर्ण रूप से प्रयोग किया गया और रासायनिक तरीके की खेती में भी कंपोस्ट खाद का प्रयोग किया गया है। अब इसके साथ साथ जब 75 दिन से 80 दिन की फसल हुई थी तो जैविक तरीके में जो है dahi ka pryog छिड़काव के रूप में किया गया है, जिसकी तीन किलोग्राम मात्रा एक एकड़ में प्रयोग की गई है। और उस और उसके साथ थोड़ा ध्यान रखा गया था कि तांबे की चीज़ें दही में डाल दी गई थी और उसके बाद जो गेरुआ, पीला गेरुआ रोग लगता है वो भी हमको नहीं दिखाई पड़ रहा है। और जो रासायनिक तरीके से खेती की गई है उसमें भी कुछ रासायनिक फंगिसाइडों का प्रयोग किया गया है और साथ में उसमें NPK का छिड़काव 30 से 35 दिन की अवस्था थी उस समय किया गया और बाद में 35 से 40 दिन की अवस्था पर किया गया। जब फसल 70 दिन के ऊपर हो गई तो जीरो बावन बत्तीस NPK का भी छिड़काव किया गया है, जबकि जो है jivaamrit का प्रयोग किया गया और दही का ही प्रयोग किया गया है, अन्य किसी चीज़ का प्रयोग नहीं किया गया है। लेकिन दोनों के खेतों की बात की जाए तो ऐसा नहीं है कि रासायनिक खेती वाला खेत कमज़ोर है, लेकिन यदि इसके मुकाबले देखा जाए तो काफ़ी वो पीछे है, क्योंकि इसमें जो है बालियां निकल चुकी हैं और बालियां सभी सामान्य रूप से एक साथ निकली हैं, जबकि रासायनिक खेत में बालियां सामान्य रूप से एक साथ नहीं निकल रही हैं, आगे पीछे निकल रही हैं और उसके साथ साथ पौधा भी हमको जैविक तरीके के अनुसार कमज़ोर दिखाई पड़ रहा है। तो उम्मीद है आपको ये कंपेयर वीडियो पसंद आया होगा। आपको ये जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।